प्रियो शिक्खार्टी ब्रिंदो शोबाईक्यामार यूटूब वीडियो चेनेल उइलाइक अनाटोमी ते शागतो जानाच्छी दिस इज एनादार एक्स्प्लानेटोरी अनाटोमी सेशन आज क्या मी नतुन एक्टी टोपिक निए एक्स्प्लेइन कोर पो आलोचना शुरूते शोबाईक्यामी चेनेल टी सब्सक्राइब कराचननो नुरोच जानाच्छी एक्खने अम्रा एलिमेंटरी ट्रेक्टेर बिबिन्नो पार्ट देख्टे पाच्छी फ्रम माउथ टो एनस अबंग एक्टने कालर्ट को रापाट्टा होच्छे इसोफेगास इसोफेगास is an आपर पार्ट अप देलिमेंटरी ट्रेक्ट इसोफेगास के जोदी आम्रा इस्टोलोजिकल सेक्षन कोरी ताहोले एरकोम देखाजाबे तारेक्टा लुमेन आच्छे आराच्छे वाल वालेर माजे चाट्टा लेयार आच्छे प्रथमे आच्छे लाइनिंग इपिथिलियाम देन आच्छे लेमिन अप्रोक्ट्रिया देन आच्छे मस्कुलारीस म्युकोसा एई तीन लेयार मिले म्युकोसा वा म्युकस मेंब्रेन म्युकोसा नीचे थाके सब्म्युकोसा सब्म्युकोसा ते अमरा इसोफेजियल ग्लेंड देखी एज एखाने आचे इसोफेजियाल क्लेंग, एगलो म्यूका सिक्रेटेंग लेंट, सब्म्यूकोसा नीचे पावाजाए मस्कुलारीस एक्स्टार्ना, मस्कुलारीस एक्स्टार्ना इनार सर्कुलार अबंग आउटर लोंगी ट्रीटिनल एई पैटार्ने शाजानो थाके, श देन दिसीदा लेमिना प्रोप्रिया, अलेमिना प्रोप्रियार नीचे आमरा मस्कुल लेयार देखते बाच्छी, एई होच्छे मस्कुलारीस म्यूकोसा, एई तीन लेयार मिले तोरी होई, म्यूकास मेंब्रेन और म्यूकोसा, तार नीचे आचे सब्म्यूकोसा, सब्म्य अम्रा मुकास सिक्रेटिंग इसोफिजियाल ग्लेंड देखते बाद छी। देन आचे मस्कुलारी सेक्स्टर्ना जेटा इनर सर्कुलार बंगाउटा लोंगिटुडेनल पेटर्ने शाजानों शोबार बाइरे आचे सेरोसा और एट्वेंटिशिया। ताहोले आम्रा जेटा देखला आमी इसोफिगा सेर एक्टा लाइनिंग इपिथिलियाम आच्छे। एटे क्यमोन इपिथिलियाम इसिट सिम्पोल इपिथिलियाम और माल्टि लियार्ड इपिथिलियाम। एट उच्छेक्टा स्ट्रेटिफाइड इपिथिलियाम। देटि और सुबर विछाल लेयरे हो सेल देख्टे बाच्छी जारा स्कुवामा सीन्चे रबं प्रत्यक्ट सेलेर माजे ता नुकलियासो देखा जाच्छे तार मने तल लाइनी होच्छे नौन केराटिनाइस स्ट्रेटिफाइड स्कुवामा से पिथिलियाँ एकर वेष करेओ जामनने जामने एक्स्पलेंट वाइचा बाइस नौन केरटिनाइस डाइस्ट्रेटिफाइड स्कु Śिवामा से पिथिलियाँ एकटा अबस्तन और सिक कारेओ ऑर भाइवा एक्जाम अथो बाक्वेशन होते बारे, explain the structure-function relationship of non-keratinized stratified squamous epithelium in the esophagus एक्टा understanding type of question for भाइबा एक्जाम, भाइबा तरिकम क्वेशन ठाके अथो बाइबा तरिकम क्वेशन होते बारे, justify that esophagus is lined by non-keratinized stratified squamous epithelium एक्टा evaluating type of question for SQ और भाइबा एक्जाम शोतो रांग, तेनो इस्वेग से lining non-keratinized stratified squamous epithelium एक्टा मादेर के बुस्ते होबे अबं explain कोरा बा justify कोरा जानते होबे एई explanation ने जुन्दाम्रा तीन्टा शब्दो वेचे निबो, छे तीन्टा शब्दो के explain कोरबो at first why it is non-keratinized because esophagus lies within the interior of our body its mucosa is not exposed to air there is no chance of water loss through the epithelium therefore keratinization is not needed there cells of the superficial layer show nuclei does it is non-keratinized जोदी 300 superficial layer cell एकोणो nucleus ना थाकतो तर मने शेटा होतो keratinized आर keratinized हो आर पीछोने कारण होच्चे शेई epithelium टा होबे ए आर exposed एटका dry surface होबे a dry surface होले water loss हो आर possibility थाके तबों एई कारणे प्रतमे cell गोलो ता नुकलियास बेर कोरे दीबे शेटा फिल कोरे राके keratin दिये cell होए जाए keratinized जामोन आवदेर स्कीने रिपीड आरमीस ता लाइनिंग इन्तु keratinized करण एई epithelium ARR exposure होए थाके एपithelium टा dry surface होच्चे एक आदेक water loss होग पोसिबिलीटी थाके आवों water loss ब्रिवेंड कोर अर्जुन्नो keratin जोमा होए आर keratin जोमा कोडते गिए सेल ता नुकलियास बेर कोरे दै शोतो रांग आम्रा keratinized पithelium आमेर केत्रे superficial layer of this cell air माझे कोनो नुकलियास देखते पाबो ना ता होले आम्रा बुजलाम कैनो esophagus cell lining non-keratinized एकोन आम्रा जांबो esophagus cell lining कैनो stratified esophagus is a foot passage the mucous membrane of the esophagus is subjected to friction by food which can be soft or hard hot or cold for the protection of its wall from injury by food the lining is stratified esophagus दे जशो foot pass kore शे food तार वाल के injury कोटते पारे injury ठेके protectionर जोंद the lining हुचे stratified now esophagus is lined by squamous epithelium why not columnar why not cuboidal epithelium एर पिच्छो ने कारो नच्छे no digestion or absorption occurs in the esophagus there is no need for secretion of any enzyme the lining epithelial cells have less amount of cytoplasm containing fewer organelles so these cells are squamous शुत्र अगम्रा गुजलाम why esophagus is lined by non-carotinized stratified squamous epithelium thank you very much take care झाल जाल